हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका exam time में। दोस्तों mppsc मुख्य परीक्षा में प्रारूप लेखन यानी प्रारूप लेखन कहे या फिर पत्र लेखन कहे, ये विशेष महत्व रखता है। आप पुराना सिलेबस देखोगे जिसमें हमारा एक पेपर है, पेपर फाइव। ठीक है दोस्तों, पेपर फाइव में ये हिंदी के पेपर में एड था और अभी आप देखोगे नए सिलेबस में तो ये पेपर सिक्स में इसे ऐड कर दिया गया है। तो उस टाइम भी ये 25 से 30 नंबर के इससे आते थे क्वेश्चन और अभी भी इससे 25 नंबर के क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि जो अभी निबंध वाला जो पेपर है उसमें इसे 25 नंबर में ऐड कर दिया गया है। अब दोस्तों यहाँ पर हमने सारे बना कर रखे हैं, जैसे शासकीय पत्र, अशासकीय पत्र, प्रपत्र और उसके बाद में परिपत्र, पृष्ठांकन, अनुस्मारक, प्रतिवेदन, टिप्पण। ठीक है, और भी यहाँ पर नीचे दिए गए हैं, तो ये सारे मैंने बना कर रखे हैं। तो ये मैं आपको बता दूंगा किस प्रकार से मैंने यहाँ पर लिखे हैं। तो इन्हें मैं थोड़ा सा यहाँ पर समझाऊंगा आपको, तो आपको समझ में आ जाएगा, फिर आपको पढ़ने में यहाँ पर आसानी हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, अब देखिए आप सभी को पता है कि अभी mppsc मुख्य परीक्षा को ज़्यादा टाइम नहीं बचा है, ये ज़्यादा से ज़्यादा बीस से इक्कीस दिन बचे हैं। तो बहुत लोगों के नोट्स बने भी नहीं होंगे या फिर कोविड नाइन्टीन के कारण किसी के इंदौर में रह गए हैं, किसी के ग्वालियर में रह गए हैं, यानी कि बहुत जगह उनके नोट्स रह गए हैं और अभी तक भी वो नहीं ला पाए हैं, या फिर किसी के नोट्स किसी के साथ कुछ भी प्रॉब्लम हो सकती है, या फिर किसी ने अभी तक प्रारूप लेखन तैयार नहीं किया है। तो ये जो मैं पीडीएफ आपको दूंगा तो ये आपके लिए यहाँ पर काफ़ी हेल्पफुल होगी। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर मैंने कुछ हैंड रिटन बना कर रखे हैं। देखिए अब मैं यहाँ पर अलग-अलग पढ़ाता इनको, तो कितने अगर जैसे कि अगर मान लो हमारे दस ही प्रारूप है, ठीक है, दस ही प्रारूप हमें तैयार वो करना है, जैसे शासकीय, अशासकीय पत्र, ये सब मैं समझाता तो एक एक वीडियो आते तो पंद्रह दिन लग जाते। अब हमारे पास इतना समय नहीं बचा है कि हम यहाँ पर एक एक समझाएं, तो मैं क्या करूँगा यहाँ पर वीडियो में थोड़ा सा आपको समझा देता हूँ मैंने किस प्रकार से लिखा है, ताकि आप जब ये पीडीएफ लोगे तो आपको वहाँ पर अच्छे से समझ में आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आप देखिए अब जो ये पीडीएफ है ये ये आपको कहाँ मिलेगी मैं पहले ही आपको बता देता हूँ। ये हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगी और उसका जो लिंक है उसका लिंक आपको हमारे ये ग्रुप के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यानी कि जो ये वीडियो हम रिकॉर्ड कर रहे हैं तो इसके ही डिस्क्रिप्शन में आप चेक करोगे तो वहाँ पर आपको मिल जाएगा। और साथ में यदि आप टेलीग्राम पर सर्च भी करोगे exam time mppsc, ठीक है, exam time mppsc या फिर mppsc exam time, mppsc exam time search करोगे तो वहाँ पर भी आपको मिल जाएगी ये पीडीएफ। और हमने और भी पीडीएफ शेयर की है तो वो मैं आपको बता दूंगा हमारा टेलीग्राम ग्रुप किस प्रकार का है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा मैंने किस प्रकार से बनाया है, यानी आपका यहाँ पर सारा कंप्लीट हो जाएगा। यदि किसी ने प्रारूप लेखन के नोट्स अगर नहीं बनाए हैं तो उन्हें भी यहाँ पर अच्छे से समझ में आ जाएगा। सबसे पहले मैंने यहाँ पर समझाया था कि देखिए पत्र लेखन क्या होता है, पत्र लेखन का महत्व मैंने बताया था, यानी समाचार व संदेशों के आदान प्रदान, कार्यालय, व्यापार, व्यवसाय आदि, निर्देश, आदेश, मार्गदर्शन और पक्ष, विरोध और प्रकट करने में। ठीक है, तो इस प्रकार से यहाँ पर हमें पत्र लेखन का प्रयोग करता है और ये जितने भी हैं ये सब पत्र लेखन के अंतर्गत ही आते हैं। अब अच्छे पत्र की विशेषता ये आपसे पूछा नहीं जाएगा, बाकी ये आपको समझने के लिए है। ठीक है, तो ये समझ लीजिए आप। अब यहाँ पर प्रकार हम देख लेते हैं कितने प्रकार के पत्र लेखन होते हैं। एक तो सामाजिक पत्र और एक कार्यालयीन कार्यालयीन पत्र। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा, देखिए आपको थोड़ा सा यहाँ पर आप इन्हें अच्छे से पढ़ लोगे, क्योंकि देखिए अब आपके पास कम से कम 20 से 21 दिन बचे हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने रिवीजन और आंसर राइटिंग पर आप ध्यान दीजिए। तो देखिए जैसे कि आपसे अगर प्रश्न आता है कि कार्यालयीन पत्र का प्रारूप लिखिए, ठीक है, प्रारूप आता है तो आपको अंदर यहाँ पर कुछ नहीं लिखना, इस प्रकार से आप सेम टू सेम ऐसा लिख सकते हो। कार्यालय, यहाँ पर प्रशासक अधिकारी के पद का नाम और यहाँ कार्यालय का नाम, यहाँ पे पता और दिनांक, और ऐसे बॉक्स आप बनाओगे तो इससे क्या है, इससे क्या है थोड़ा सा पत्र जो है वो थोड़ा सुंदर लगता है। यहाँ पे पत्र क्रमांक ये आप चाहो तो डायरेक्ट यहाँ पर जैसे पत्र, पत्र क्रमांक लिखा तो आप यहाँ डैश डैश करके इस प्रकार से लाइन भी लिख सकते हो। बाकी अगर देखिए यहाँ पर बॉक्स बना दिया तो कितना सुंदर लग रहा है। तो पूरा आपको एक पेज पे बनाना है, पूरा एक पेज पे बनाना है। कहीं अगर आपको आंसर लिखते लिखते आधा पेज बचा, यानी कि हर एक आंसर को नए पेज से स्टार्ट करना है। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर विषय, संदर्भ, उसके बाद में यहाँ पे संबोधन। अब देखिए संदर्भ इसलिए लिखा जाता है कि पहले यदि हमने उस पत्र को लिख चुके हैं और उस पर कोई भी कार्रवाई नहीं की गई है और दोबारा से हम उसी विषय पर पत्र लिख रहे हैं, तो यहाँ पर संदर्भ में हम बता सकते हैं कि हमने जो पिछला पत्र क्रमांक लिखा था उसका क्रमांक या फिर वो लिखा था तो उसके संदर्भ में कोई कार्रवाई नहीं की गई, तो ये सेकंड पत्र हम यहाँ पर लिख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सब समझ में आ जाएगा क्योंकि मैंने यहाँ पर बहुत ही बिल्कुल अच्छे तरीके से लिखे हैं। उसके बाद में मुख्य बातें हैं पत्र लिखने के, कुछ कुछ मुख्य बातें हैं, ये भी आप पढ़ लीजिएगा तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। शासकीय पत्र में पत्र संख्या संबंधित मिसिल डायरी से ली जाती है, जैसे कि ये तो ऐसी मिसिल डायरी एक रहती है हर एक पत्र की, ठीक है। महोदय का यूज़ कहाँ करना है और उसके बाद में यहाँ पर प्री का यूज़ कहाँ करना है, तो ये आपको सब समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पर मैंने अंतर भी बताया है, शासकीय पत्र, ये शासकीय पत्र हो गया या अशासकीय या अर्धशासकीय पत्र में क्या अंतर होता है, तो ये मैंने अच्छे से बताया है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप ये प्रशासकीय पत्र या शासकीय पत्र यहाँ पर देख लोगे। उसके बाद में शासकीय पत्र का भी प्रारूप मैंने यहाँ पर दे दिया है और मैं थोड़ा छोटा करके बता देता हूँ कि, और यहाँ पर देखोगे आप अर्धशासकीय पत्र क्या होता है, ये पूरा यहाँ पर आप इसका बेसिक पढ़ लोगे। उसके बाद में यहाँ पर मैंने उसका एक प्रारूप भी बनाकर बता दिया है। उसके बाद में परिपत्र क्या होते हैं या फिर सर्कुलर, उसके बारे में भी यहाँ पर अच्छे से मैंने लिखा है, तो आप इसे अच्छे से पढ़ लोगे। यानी कि आपको इसे पढ़ने में ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह से बीस मिनट या आधा घंटा लगेगा, और आपने पहले से ही पढ़ लिया है तो भी आपको यहाँ पर सावधानी हो जाएगी। या फिर जो पहली बार दे रहे हैं, जिन्होंने अभी ये तैयार नहीं किए, तो उनके लिए तो काफ़ी हेल्प साबित होगा, ठीक है दोस्तों। और हमने क्या करा है, हमने ग्रुप में और भी सिनॉप्सिस वगैरह वहाँ पर शेयर किए हैं, तो आपको ग्रुप की फाइल वगैरह में जाकर देख लेना चाहिए, ठीक है। अब वो फाइल कैसे देखते हैं वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो यहाँ पर देखिए इस प्रकार से आपको बनाना है। कार्यालयीन आदेश क्या होता है इसके बारे में अगर कुछ आ जाता है, अब कार्यालयीन आदेश के बारे में यदि थ्री मार्कर में आता है तो आप ये वाली लाइन लिख सकते हैं, ठीक है, उसके एक दो प्रकार लिख सकते हैं। तो यहाँ पर आपके थ्री मार्कर क्वेश्चन भी यहाँ पर कंप्लीट हो जाएंगे, और अगर प्रारूप आता है तो वो भी आप लिख सकते हो। अब ये आप समझ जाओगे तो इसके बारे में कोई सा क्वेश्चन आता है कि या कि, कि कोई सा अनुस्मारक या स्मरण पत्र लिखिए, तो वो भी आप लिख दोगे आसानी से, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अभी आपने क्योंकि इतने दिन से आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको पता ही होगा, बाकी कुछ कुछ चीज़ें आपको पता नहीं होगी तो इसमें से आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इसीलिए ये इस प्रकार से बनाए हैं। तो ये आपके सारे यहाँ पर सारे पत्र कंप्लीट हो गए हैं। और देखिए यहाँ पर मैंने जो मेंस की कॉपी है उसमें भी थोड़ा सा लिख के बताया है, जैसे कि अगर ऐसा क्वेश्चन आता है परिपत्र क्या है, वो परिपत्र का प्रारूप लिखिए, तो इस प्रकार से आप लिख सकते हो। तो ऐसे आप ऐसे बॉक्स बनाओगे तो यहाँ पर थोड़ा सा सुंदर लगता है, बस यही है, ठीक है। और उसके बाद में यहाँ पर मैंने एक प्रतिवेदन का भी लिखा है दोस्तों, प्रतिवेदन का भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए ये ये वाला एक प्रतिवेदन का लिखा है, तो प्रतिवेदन इस प्रकार से लिखा जाता है, तो ये आपको यहाँ पर अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। और यहाँ पर प्रतिवेदक ओ य र ल व, यानी अपना नाम वगैरह नहीं लिखना है। मैंने यहाँ पर कुछ कुछ जगह अपना नाम लिख दिया है, वो तो मैंने नोट्स बनाए हैं इसलिए मैंने लिख दिया है, ठीक है। पर वहाँ पर पेपर में एग्जाम में नहीं लिखना रहता है, ये आपको पता होना चाहिए। देखिए जैसे कि मैंने यहाँ लिखा है। अब दोस्तों हम आपको हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है वो आपको बता देते हैं, और ये जो और भी हमने पीडीएफ शेयर की है तो वो आप कहाँ से ले सकते हो तो वो भी हम, ठीक है, बता देते हैं, ठीक है दोस्तों। तो अच्छे से आप तैयारी कीजिए, उसके बाद में आपको हम हमारा टेलीग्राम ग्रुप दिखा देते हैं। तो दोस्तों ये हमारे यहाँ पर टेलीग्राम ग्रुप है, आप देखोगे ये mppsc साक्षात्कार प्रश्न, mppsc मुख्य परीक्षा 2020, और ये exam time हमारा ये exam time वाला ग्रुप है, और एक ग्रुप दोस्तों हमारा ये वाला है, ये वाला, ठीक है। तो इसमें आप देख सकते हो हमने यहाँ पर, जैसे कि आप यहाँ पर देखोगे इस ग्रुप में, अब देखिए जैसे कि आप इस ग्रुप में ये अंदर जाओगे तो उसके बाद में यहाँ पर देखोगे, यहाँ पर जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर दिखेगा एक ये मीडिया वाला। तो यहाँ पर जितने भी हमारे ग्रुप में अभी तक जो फाइल ऐड हुई है वो आपको दिख जाएगी, यानी इमेजेस में। उसके बाद में यहाँ पर फाइल देखिए, यहाँ पर बजट है और ये मॉडल वर्ब है। अभी हमें यहाँ पर डाटा चालू करना होगा, तो ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर ये आपको दिख जाएंगे। यहाँ पर ये आपको फाइल सेक्शन में सारी पीडीएफ वगैरह यहाँ पर दिख जाएगी। थोड़ा सा यहाँ पर अपलोड होने में ये लोड हो रहा है, देखिए। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो भी आईएमपी पीडीएफ है वो आप सबको यहाँ पर मिल जाएगी। तो इसमें आप चेक कर सकते हो या किसी भी ग्रुप में हमारे चेक कर सकते हो। आप अगर ये वाले मुख्य परीक्षा वाले ग्रुप में भी चेक करोगे तो भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर आप कहाँ जाओगे फाइल वाले सेक्शन में, तो जितनी भी पीडीएफ हमने देखिए सिनॉप्सिस, आप ये देखोगे सिनॉप्सिस मुगल आर्थिक सामाजिक और ये धार्मिक राजनीतिक पूरे हैंड रिटन नोट्स हैं। और दोस्तों एक बात हम बता देना चाहते हैं कि यहाँ पर हम किसी दूसरी अन्य कोचिंग की जब तक उनके परमिशन नहीं लेते हैं तब तक हम यहाँ पर उनकी पीडीएफ शेयर नहीं करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये आपको यहाँ पर समझ लेना चाहिए। और हम यहाँ पर वही पीडीएफ शेयर करेंगे जो रियल में मतलब आवश्यकता है, जिसके रियल में आवश्यकता है। ज़्यादा भटकाव क्या है, भटकना नहीं है आपको, जो आपके लिए आईएमपी है वही चीज़ आपको यहाँ पर पढ़ना है, ठीक है। तो बस ज़्यादा पीडीएफ का ढेर लगाकर नहीं रखना है, जो आईएमपी है वही आपको यहाँ पर देख लेना है ग्रुप में से, ठीक है। तो इस इस प्रकार के ग्रुप में हम ऐड हैं और उसके बाद में ये हमारे ऊपर के जो चारों ग्रुप है, तो ये चारों ग्रुप हमारे हैं ऊपर के, तो इनमें आप किसी में भी जुड़ सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो ये आपको और ये जो पीडीएफ है ये आपको अभी आधे एक घंटे में यहाँ पर हमारे ये ग्रुप में शेयर कर दी जाएगी, और आप अगर इन ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो आप जुड़ सकते हो, ठीक है। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।